हेलो एंड welcome, मैं हूं सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं Sports Fact. देखिए, भारत और West Indies के बीच जो है तीसरा टी ट्वेंटी मैच वो खेला जा रहा है और इस मैच के लिए जो रोहित शर्मा है, जो नए कप्तान हैं भारत के, उन्होंने एक नए चेहरे को अपनी टीम में शामिल किया है। वो नया चेहरा आप देख सकते हैं Avesh Khan. Avesh Khan जो है वो बहुत ही प्रॉमिसिंग चेहरा है। उन्होंने जो दिल्ली कैपिटल्स के लिए पिछले साल जो आईपीएल में प्रदर्शन किया था उसके वजह से उनको भारतीय टीम में डेब्यू करने का मौका मिला है। उनको कॉप्स जो कैप है वो जो है सीनियर तेज गेंदबाज Bhuvneshwar Kumar ने सौंपी। Avesh Khan खुद एक तेज गेंदबाज है, उनका प्रदर्शन आईपीएल पिछले साल बहुत ही ज्यादा काबिले तारीफ था। दिल्ली कैपिटल्स के लिए सबसे ज्यादा हाईएस्ट विकेट टेकर बनकर वो सामने आए थे। दिल्ली से पहले वो बैंगलोर की टीम में थे, बैंगलोर के लिए भी खेल चुके हैं। रणजी ट्रॉफी में one of the most shining चेहरा रहे थे। देवधर ट्रॉफी में भी उन्होंने कमाल किया था। तो ये सबको देखते हुए Avesh Khan को मौका दिया है। अंडर 19 टीम का भी हिस्सा रह चुके हैं Avesh Khan. Avesh Khan को इस साल लखनऊ सुपर जायंट ने 10 करोड़ रुपए में अपनी टीम में शामिल किया है और वो 10 करोड़ रुपए में खरीदे जाने वाले मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर बन गए थे, uncapped, most expensive uncapped player बन गए थे आईपीएल के इतिहास के। 10 करोड़ रुपए जैसे मेगा अमाउंट में Avesh Khan को खरीदा गया था। तो आप समझ सकते हैं कि इस खिलाड़ी पर कितना ज्यादा भरोसा है, कितना ज्यादा विश्वास है जो टीम ओनर्स है उनको, और वही भरोसे को देखते हुए जो रोहित शर्मा हैं उन्होंने इनको डेब्यू कराने का फैसला किया। और आप देख ही सकते हैं कि Avesh Khan का प्रदर्शन जो है वो काफी काफी ज्यादा इंप्रेसिव अब तक का रहा है। भारत और West Indies के बीच जो होने वाला मुकाबला है वो काफी जो है इंटरेस्टिंग है। 2-0 से अब तक भारत जो है सीरीज में आगे चल रही है। तीसरा मुकाबला काफी जो है गहराता दिख रहा है। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई हो और अगर हम आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हो तो please like the video, channel को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और बेल नोटिफिकेशन भी जरूर दबाएं।